हेलो फ्रेंड्स, मैं कल्पना आप सभी का स्वागत करती हूँ Sanya Gardening चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि हम अपने ड्रेसिना प्लांट की किस तरह से प्रोपिगेशन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे मैं जो भी न्यू वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो फ्रेंड्स, हमें अपने प्लांट की सबसे पहले प्रोपिगेशन करने के लिए सबसे पहले हमें उसकी कटिंग चाहिए। तो चलिए सबसे पहले हम अपने प्लांट की कटिंग लेंगे। तो फ्रेंड, जो ड्रेसिना के प्लांट्स होते हैं, अगर आपका प्लांट इस तरह स्टिक की तरह बढ़ रहा है तो आप उसको ऊपर से कट कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ऊपर से इसकी एक कटिंग ले लेते हैं जो कि हम उसको ग्रो करेंगे। तो फ्रेंड्स, जो ड्रेसिना के प्लांट्स होते हैं उनकी बहुत ज़्यादा बहुत बड़ी कटिंग लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसके जो कटिंग है वो मैं सिर्फ दो से तीन इंच लूँगी, जो कि सफिशियंट है, वो अच्छे से ग्रो हो जाएगा। इसको मैंने बहुत छोटी सी कटिंग से ग्रो किया था, सिर्फ दो या तीन इंच की वो कटिंग थी। तो फ्रेंड्स, मैं इसकी दो से तीन इंच के लगभग मैं इसके ऊपर से कटिंग ले लेती हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम इसको ऊपर से कट कर लेते हैं और हम इसकी कटिंग को ले लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, मैंने इसकी दो इंच के लगभग मैंने इसकी कटिंग को ले लिया है। कटिंग लेने के बाद अब हम क्या करेंगे, जहां से हमने अपने प्लांट को कट किया है वहां पर हम फंगसाइड यूज करेंगे, जिससे कि हमारा जो प्लांट है उस पर किसी भी तरह के कोई भी फंगस का इफेक्ट ना हो। तो चलिए, जहां से हमने कट किया था वहां पर पहले हम फंगसाइड लगा देते हैं। तो, तो फ्रेंड्स, इस तरह से इसमें हमने फंगसाइड लगा दिया। चलिए अब हमने जो कटिंग ली है उसको हम ग्रो करते हैं। तो फ्रेंड, ड्रेसिना प्लांट की जो कटिंग है उसको मैं इस बॉटल में ग्रो करूंगी और जो मैंने इसके लिए सॉइल ली है उसमें मैंने थोड़ा सा कोकोपिट, गार्डन सॉइल और थोड़ा सा कंपोस्ट मिक्स किया है। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग को ग्रो करते हैं। तो कटिंग को ग्रो करने से पहले जितनी भी इसकी नीचे वाली जो सॉफ्ट सॉफ्ट लीव्स हैं इसको हम रिमूव कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको सारी जो जितनी भी लीव्स है सभी लीव्स को रिमूव कर देना है, बस जो ऊपर की जो न्यू ग्रोथ है आप उसको छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स, मैं सभी पहले जितनी भी इसकी लीव्स हैं सभी को रिमूव कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, मैंने इसकी जितनी भी लीव्स थी सभी को रिमूव कर दिया है, सिर्फ इस तरह से कुछ लीव्स इस पर है जो कि बिल्कुल न्यू ग्रोथ है। अब हम इसको बीच में इस तरह से लगा देंगे। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसके नीचे कोई भी फंगसाइड जो लगा सकते हैं या कोई रूटिंग हार्मोन भी लगा सकते हैं, लेकिन जो ड्रेसिना होता है ये बहुत ईजी टू ग्रो प्लांट है। आप इसको बिना किसी रूटिंग हार्मोन के भी आप ग्रो करना चाहें तो ये ईजिली ही ग्रो हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने प्लांट को लगा दिया। प्लांट को लगाने के बाद अब हम इसे फर्स्ट टाइम फुल पॉट भर के पानी दे देंगे। उसके बाद जब नेक्स्ट टाइम आप उसे पानी दीजिएगा तो थोड़ा सा सॉइल को चेक करके दीजिएगा, जिससे कि जिसकी सॉइल है वो बहुत ज़्यादा गीली ना रहे। लेकिन जो ड्रेसिना का प्लांट होता है उसको थोड़ी सी मॉइस्ट सॉइल ही पसंद है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से लगाने के बाद अब हम इसे सेमी शेड में रखेंगे, क्योंकि ड्रेसिना जो है वो सेमी शेड का प्लांट है, तो इससे आज जो इसकी ग्रोथ है वो बहुत ही अच्छी होगी।
तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरह से Dracaena Plant की Propagation कर सकते हैं और जब ये बुशी हो जाएगा तो मैं उसका जो भी अपडेट होगा मैं आपके साथ वो भी वीडियो शेयर करूंगी कि इसकी जो कटिंग है वो कितनी ग्रो हुई है। तो फ्रेंड्स, मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। अब हम मिलेंगे एक नए गार्डनिंग के टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।